सुल्तानपुर में धम्मौर थाना इलाके के कारीपुर गांव में लगने वाली मोरंग मंडी के दबंग दलाल रमेश यादव, उदयराज यादव, धीरज यादव, सुनील यादव, कन्हैया यादव ने धर्मलतेपुर पेट्रोल पंप पर ट्रक मालिक राजिक़ खान को जमकर पिटाई कर दी। आपको बता दें कि ये सभी दबंग मोरंग मंडी में ट्रकों की दलाली जबरदस्ती करने पर आमादा हैं। अमेठी के सुकुल बाजार इलाके के मोहना पश्चिम गांव में बंदरों ने घरों में तोड़फोड़ करते हुए घर में रखे खाने के सामानों को काफी नुकसान पहुंचाया, जिससे इलाके के लोग काफी परेशान हैं। जौनपुर में थाना जफराबाद पुलिस टीम ने जमीनी विवाद और हैंडपंप लगाने के विवाद को लेकर कहा सुनी करने वाले मोहित अशरफी, अमित और अमरजीत को उनके घर से गिरफ्तार करते हुए न्यायालय भेज दिया। जौनपुर में बदलापुर थाना पुलिस टीम ने रमाशंकर और राहुल को सरोखनपुर बाईपास से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। अभियुक्तों के कब्जे से एक चाकू, दो लाठी और डंडा बरामद किया गया है। जौनपुर में थाना मुंगरा बादशाहपुर पुलिस टीम ने आत्महत्या के लिए उकसाने वाले अभियुक्त रामचंद्र सोमनाथ और उदयराज को उनके घर से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। जौनपुर में थाना मुंगरा बादशाहपुर पुलिस टीम ने लड़कियों के फर्जी नाम और फोटो लगाकर सोशल मीडिया पर आईडी बनाकर ठगी करने वाले शातिर अभियुक्त और अभियुक्ता को गिरफ्तार करते हुए अभियुक्तों के कब्जे से 11 मोबाइल फोन, गाड़ी और नकदी बरामद की है। जौनपुर में थाना बरसठी पुलिस टीम ने निगोहा बाजार को में सड़क को जाम करके पुलिस पार्टी पर पथराव करने वाले अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। रामपुर में भोट थाना के धनुपुरा गांव में पुरानी रंजिश को लेकर दो पक्षों ने आपस में जमकर मारपीट करते हुए एक दूसरे पर लाठी डंडे और पथराव किया। इस खूनी संघर्ष में दोनों पक्षों की दो महिलाओं समेत आठ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भेजकर जांच में जुट गई। बलरामपुर में थाना ललिया के जोरावाहर डी सिरहिया गांव में उधार देने से मना करने पर दबंगों ने दुकानदार पर धारदार हथियार से हमला करते हुए मारपीट कर घायल कर दिया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने तहरीर के आधार पर कार्रवाई शुरू कर दी है। मेरठ के परतापुर थाना के अपेड़ा गांव में आदित्य ने जमीनी विवाद के चलते फांसी लगाने की कोशिश की। सूचना पर पहुंची पुलिस और परिजनों ने मिलकर आदित्य को फांसी के फंदे से नीचे उतारा।